हे गाइस दिस इस रोईद भाकत यान वेलकम बैक टो माई चैनल मोबाइल टॉक तो गाइस आज की वीडियो हम करेंगे सैमसंग गलक्सी एमट्विव्यू का कैमेरा डिव्यू एंड कैमेरा टेस्ट एंड आपको दिखांगे इस पैस सीगेंड पे सैमसंग आपको कैसा कैमेरा प्रोभाइट कर रहा है तो चलि आजका वीडियो बीना टाइविंग अवाई शुरू करते हैं गाइस वीडियो शुरू करने से पहले बात बताना चाहते हो इस सैमसंग गलक्सी एमट्विवू को पर में और भी वीडियो बना चुका हो लाइक, review, unboxing videos, features बाला videos, gaming test videos, तो उन सभी videos का link आपको इस video का description पर मिल जागा, time हो तो videos भी check out कर लिना, तो चले पहले आपको दिखाते हैं इस phone की camera designing, तो पीछे की तरफ देख सकते हो guys, यहाँ पर आपको vertically design पे एक square के अंदर triple camera setup पोबाइट किया जागा, camera के बगल का आपको white angle and जो 3rd camera आपको पोबाइट किया जागा, 5 में आपको इस अपको फॉद देख सकते हो, तो यहाँ पर आपको कोई भी macro lens नहीं पोबाइट किया जा रहा है, बात करते हैं, phone camera के बारे में, तो guys, यहाँ पर आपको मिल जाएगा, 20 में आपको आपको फॉद देखाते हैं, and guys, यहाँ पर देख सकते हो, जो blur option है, इसको आप adjust भी कर सकते हो, तो काफी अच्छा feature से, यहाँ पर आपको मिल जाएगा photos mood, तो guys, photos mood पे अगर आप चाहते हो, एक daylight या normal photos क्लिक करना, तो आप यहाँ पर frame size full रख सकते हो, इसके लावे guys, आप चाहते हो, 48 में आपिसल से shots लेना, तो यहाँ पर guys, आपको dedicated 48 में आपिसल का mood नहीं मिलेगा, तो आपको यहाँ पर frame size में जाकर 3-4 करना है, यानि 48 में आपिसल का mood है, वो select करना पड़ेगा, तो आप 3-4 frame size पे 48 में आपिसल सोर्ट्स ले सकते हो, इसके लिए guys, यहाँ पर मिल जाएगा videos mood, तो guys, videos mood प आप 4-4 के वीडियोस यानि USD वीडियोस भी एक वाट गर्षक, तो बात करते हैं, इसे यहाँ पर mode option मिलेगा, इसके अंदर आपको बहुत सरा नयना features पोवाइट किया जाएगा, जो के common feature सी है, pro mood मिल जाएगा, यहाँ पर आपको panorama mood, food mood, night mood, super slow motion mood and slow motion and hyper slap mood, तो चले मैंने करके आपको दिखाते हैं, तो पहले हम बात करेंगे इस phone की जो main camera यानि daylight अगर आप outdoor shot लेते हो, तो कैसे आपको picture quality पोवाइट किया जाएगा, तो guys देख सकते हो sample आपको कुछ इस type मिल जाएगा, तो outdoor कोई भी photos अगर आप लेते हो इस phone से, तो काफी अच्छा आपको picture quality प पोवाइट किया जगा, अब बात करते हैं, daylight shots के अगर आप चातो 48 में एपसल का shots लेना, तो just आपको जाना है frame size पर 3-4 कर देना है, तो guys देख सकते हो, मैंने बहुत सारा 48 में एपसल में भी shots ले चुका हो, तो आप पहले एक एक करके देख लीजिए, तो guys यहाँ पर पोवाइट किया जगा, तो guys यहाँ आप आप डीटेल्स पर देख सकते हो, जो मैंने फोटो क्लिक कर चुका हो, तो यहाँ पर जो फोटो का साइज है 2.11 MB, एन फोटो का डेमिनेशन आप देख सकते हो, 4000 x 1244 पिक्सल, एन यहाँ पर आप आप चार पोवाइट किया गया, आप 2.0, एन गयाँ फोटो मैंने 48 में आप इसल मूट से क्लिक कर चुका हो, तो यहाँ पर जग सकते हो, फोटो का जो साइज है 9.82 MB, यानि बहुत ज़्यादा साइज यहाँ पर आपको पुबैट किया जागा, एन फोटो का डेमिनेशन आप देख सकते हो, यहाँ आपको 8 में आप इसल से क्लिक कर सकते हो, अब बात कर लेते हैं इस फोन की जूमिंग के बारे में, तो यहाँ आपको only 4X तक जूमिंग पोबैट किया जा रहा है, तो यह सैंपल आप देख सकते हो, यह नॉर्मल क्लिक, यह वाला सैंपल आपको 4X जूमिंग करके, तो 4X मिलता है, तो यहाँ पर 4X तक आपको काफी अच्छा ही पोबैट किया जाएगा, यानि Samsung Galaxy M21 पे जूमिंग मिलता है आपको, overall काफी अच्छा ही मिलता है, बात कर लेते हैं अब अल्ट्रावाइट सोट्स, यानि जो 8 में आप इसल का आपको जो कैमरा पोबैट किया जा रह अब बात करते हैं, फोट्स जो आउट्पूर अपको मिलता है, तो यहाँ पर काफी detailing का अंतर अपको मिलेगा, तो गैस मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पर जो आउट्पूर अपको semi-pubied किया जागा, बस यहाँ पर जो color है, थोड़ा अंतर मिलेगा color का, तो normal photos का color और ज यहां पर देख सकते हैं जो मैंने नॉन्मोल शुर्च ले चुका हूं तो यहां पर यहां पर फोटो का साइज है 3.9 Mbps फोटो का डिमिनेशन देख सकतो 4000 x 1244 पिक्सल और वही फोटो मैंने गाइस देख सकतो अल्टर वाइड मूट से क्लिक कर चुका हूँ तो यहाँ पर देख सकतो जो फोटो का एम भे थोड़ा बहुत ही कम गया 1.66 एम फोटो का डिमिनेशन यहाँ पर देख सकतो 3264 x 1540 और नी आपको मिलते हैं F2.2 तो अगर देखा जाए अल्टर वाइड शॉट्स काफी अच्छ है ओबर एक्सपोज नहीं होता काफी सारा मोबाल पर इस प्राइस पर मैं देख चुका अल्टर वाइड फोटो का जो क्वालेटी है वो पिक्चर थोड़ा ओभा एक्सपोज हो जाता है तो यहाँ पर जो आपको पिक्चर आउट्पूट मिलेगा ओवल आपको अच्छा ही पोगाइट किया जागा अब बात कर लेते गाईस थर्ड कैमरा के बारे में तो थर्ड आपको 5 में आप इसल का देप सेंसिंग यानि पोटेड लेंस के लिए यूज किया गया तो अधरवाइस यहाँ पर एस डिटेक्शन देख सेंगों काफी क्लियार्टी एस डिटेक्शन मिल जागा अधरवाइस डाइनामिक रेंज और फोटोस की जो क्वालेटी और सार्पनेस देखते हो वो भी आपको काफी अच्छा पुभाइट किया जागा और गाईस मैं बतान लेते हैं guys font camera के बारे में तो यहाँ पर guys आपको 20 megapixel का font camera पुभाइट किया जागा जहाँ पर aperture आपको मिलता है f2.0 तो guys यहाँ पर output आपको कुछ इस टाइप मिल जागा तो guys यहाँ पर देख सकते हो font camera आपको काफी अच्छा पुभाइट किया जागा font camera के जो color है photos output है photos क जो sharpness से overall काफी अच्छा मिलेगा otherwise beauty, skin tone वो भी आपको काफी अच्छा पुभाइट किया जागा and guys बात करते हो font camera के portrait mood के बारे में अच्छा मिलेगा and guys मैंने बहुत सारा source ले चुका अब देखी सकते हो तो overall जो photos का जो detailing हो काफी अच्छा मिलेगा photo का जो आपको age detection मिलेगा वो भी काफी अच्छा मिलेगा and photo का जो overall sharpness and dynamic mechanism देख सकतो तो आपको आच्छा ही पुभाइट किया जागा अब बात कर लेते guys videos mode के बारे में तो guys मैं बताना चाहूंगा videos mode पे आपको यहाँ पर 4K videos record कर शकतो 1080p and 720p resolutions पे videos record कर शकतो तो guys यहाँ पर देख सकतो video settings पे आप जाके तो यहाँ पर guys rear camera photo size and 16 is 29 यहाँ पर guys देख सकतो UHD तो यहाँ पर resolution आपको पोबैट केगा 3840 by 2160 अगर आप full HD resolutions पे click करना चाते हो तो यहाँ पर resolution आपको रखना पड़ेगा 1920 into 1080 अगर आप HD quality यहाँ 720 भी videos record करना चाते हो तो यहाँ पर आपको resolution रखना पड़ेगा 1280 by 720 तो guys यह मैं तीनों shots पे videos record कर चुका हो and guys एक एकर कर आपको दिखाऊंगा and guys देखाना से पहले मैं बताना चाहूंगा यहाँ पर आपको EIS यहने electronic image stabilization की supported मिलता है लेकिन अगर आप यहाँ पर आपको EIS का सपोर्टेट नहीं मिलेगा अदर्वाइस आप 1080 भी 30 एपिस यह 720 भी 30 एपिस पे videos record करते हो तो यहाँ पर आपको EIS का सपोर्टेट मिलेगा वीडियोस आप देख रहे हुए Samsung Galaxy M21 की back camera से recording हो रहा है और यहाँ पर जो वीडियो का resolution रखा गए यहाँ पर जो 4K आपको वीडियो पोवाइट किया जा रहा है तो यहाँ आपको EIS का सपोर्टेट नहीं मिलेगा तो वीडियो क्वाइट किया जागा यानि थोड़ा से की videos आपको मिल जाएगा तो मैं आपको दिखा रहा हूँ जो वीडियोस यह मैं नॉर्माली ओक कर रह यहाँ पर देख सकते हो आपको वीडियो स्टेबल आपको मिल जाएगा तो यहाँ पर काफी आपको अच्छा इस्टेबल पोवाइट किया जाएगा यहाँ यह वाला वीडियोस भी M21 की बैक कामरा से रेकॉर्डिंग होड़ा है लेकिन ही HD कॉलिटी पे तो यहाँ पर पर देख सकते हो बहुत ही आपको सेखी फ्री वीडियोस मिल जागा अगर आप चाहते एक मूबाइल वीडियोग्राफिक करना तो आप 720p यह 1080p यानि फूल एस्टी वे वीडियोस रेकॉर्ड कर सकते हो और गाइस से जो साउंड आप सुन रहे हो यह एक्स्टेर्नल माइ एक करके पूटिचियो वीडियोस रेकॉर्डिंग हो रहा है एन गाइस यहापर आपको मिलता है टेडिकेट नाइट मूड तो गाइस अगर आप नाइट मूड पे कोई फॉटोस ले तो अगर लो लाइट यानि थूदा लो लाइट यानि या शाम के टाइम पे फॉटोस तो काफी आपको noise free photos picture output मिलेगा तो यहाँ पर आप sample देख सकते हो otherwise guys आप fully low light photos लेते हो तो उहाँ पर थोड़ा noise आने का chances रहता है अगर आप flashlight on करके लेते हो तो साइध उहाँ पर आपको fully noise free picture output मिलेगा and guys अगर आप लेते हो 20 megapixel याने font camera से night mode पे photos क्लिक तो यहाँ पर आपको काफी अच्छा ही photos quality मिलेगा अगर आप fully low light पर लेते हो तो front camera पर थोड़ा noise आने का chances रहता है अब बात कर लेते हैं slow motion mood के बारे में तो यहाँ इस यहाँ पर आपको super slow motion and slow motion प्रोबाइट किया जागा अगर आप normal slow motion लेते हो तो अब 240 IPS पर capture स्कर्ष रहता है तो गाइस यहाँ पर जो slow motion पर आपको तो गाइस यहाँ पर जो slow motion का output आपको मिलेगा काफी अच्छा वीडियोस quality के साथ आपको slow motion प्रोबाइट किया जागा अब बात करते हैं गाइस hyper slap याँ time slap mood के बारे में तो गाइस यहाँ पर मैंने time slap mood भी ले चुका हूँ पहले आप sample देख लीजिए तो गाइस time slap mood पे भी आपको काफी stable वीडियोस quality पोबाइट किया जागा अब वीडियोस का quality देख सकते हो काफी अच्छा ही मिलेगा मैं काफी सारा mobile पे देख चुका हूँ time slap mood पे अगर आप वीडियोस recording करते हो तो उसका जो frame होता है थोड़ा अटक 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 जाता है या और भी कोई जानकर इस phone के बारे में तो आप मुझे comment करके बता सकते हो अगर आपको वीडियोस useful लगा बहुत ही अच्छा लगा तो वीडियोस को like करना अपनी दोस्त के साथ जरूर से जरूर share करना तो आज का छोटा सा सांदर वीडियो जहीं पे कतम करना फिर मिलते है एक नई वीडियो के साथ तब तक करें गुडबाई जैहिंद बनमात